नमस्कार जैशी क्रश्न में जयागुपता इस वीडियो में मैं रमा एकादशी की वृत कथा और उसका महत्तम्य लेकर आई हूँ कहते हैं रमा हरी कोप्रिय अती गावे वेत पुरान हरी नाम में रमे रहो सद बुद्धी दे भगवान युदिष्टिर ने कहा हे केशो अब आप मुझे कार्तिक मास के कृष्ण पक्षकी एकादशी का नाम बताईए उसका महत्तम में बताईए और किसने उस वृत को किया उसकी कथा सुनाईए तब बगवानशी कृष्ण जी बोले हे राजन कार्तिक मास के कृष्ण पक्षकी एकादशी को रमा एकादशी कहते हैं इसके व्रत को करने से समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं इसकी मैं कथा सुनाता हूँ आप ध्यान पुरवक सुनिये प्राचिन समय की बाते एक राजा था उसका नाम मुझकंद था वो बहुत ही धर्म कर्म के साथ अपना राजकारी करता था इसलिए वो धर्म राज्य करता था उसकी मितरता भी इंदर, कुबेर, वरूर, विवीशन, इत्यादी लोगों से थी वो बहुत ही सत्य प्रिय था और सत्य बोलने वाला था और भगवान विश्णु का गहरा भक्त था कुछ समय बाद उसके एक लड़की पेदा होती है जिसका नाम वो चंदरभागा रखता है चंदरभागा चंदरमा की सोला कलाओं के समान बड़ी हो जाती ही जब वो शादी के योग के होती है तो राजा उसक साथ उसका पती शोभन भी आया होता है अब एकादशी का व्रत आने वाला होता है अब चंदरभागा ने एकादशी का दिन जैसे जैसे समी पाता है तो जान करके विचार करती ही कि मेरा पती तो अत्यांत दूर्बले ये वो तो एकादशी का व्रत करनी पाएगा अब वो का वरत नी करेंगे तो में भी ऐसा वरत नी कर सकती परन्तु मेरे पिता के राज्जी में तो उनकी बहुत कठोर आग्याएगी कि सभी को एका दशी का वरत करना होताएगा जैसे एका दशी का दिन नजदी काता है तो पूरे राज्जी में डिंडोरा पिटवाया जाताएगा अब जिसको सुनके शोभन जो था वो अपनी पतनी से कहता हैगा कि है प्रिये अब तुम ही मुझे कुछ ऐसा उपाए बताओ क्योंकि यदि मैं वरत करूँगा तो मैं तो अवश्ची मर जाओंगा तब चंदरभागा कहतीगी कि है प्राणनात मेरे पिता के राज्ज में एकादशी में कोई भी भोजन नी करताएगा यहां तक की हाथी घोडे उट भेस गाई बेल कोई भी पशू अन भी ग्रहन नी करताएगा यहने किसी के घर खाना ही नी बनताएगा तो फिर आप बताएगे कि आप किस प्रकार से यहां पे अन ग्रहन कर सकेंगे यदि आपको भोजन करना है तो आप इस नगर को छोड़के किसी अन्य जगह पे चले जाओ यदि आप यहां रहोगे तो आपको व्रत अवश्य करना पड़ेगा तो शोबन उत्तर देते हुए कहता है कि प्रिये तुम्हारा कहना बिल्कुल सही है अब मैं इसको अवश्य करूंगा जो भाग्य में लिखा है वो होगा पर मैं एकादशी का व्रत अब अवश्य करूंगा यह सोचके शोबन ने एकादशी का व्रत किया अब वो भूख पयास से बहुत पीडित होने लग अब परिणाम यह हुआ कि दूसरे दिन सुबह होने से पहले ही शोबन की म्रत्य हो गई तो राजा ने उसके शरीर का दहा संसकार करा दिया अब चंद्रभागा अपने पिता के घरी रेने लगी रमा एकादशी के व्रत के प्रभाव से शोबन को मंदरांचल परवत पर एक उत्तम नगर प्राप्त हुआ उसकी अटारी में सुन्दर रत्न और स्वर्ण के खंबे लगे हुए थे और वह उस स्थान पर स्वर्ण सीहासन पर विराजमान हो रहा था यहने बेठा हुआ था और उसके सम्मुख अपसराय नत्ति कर रही थी और गंधर्व गान कर रहे थ है ऐसा लग रहा था कि यहां दूसरा इंद्र लोगके जहां पर इक और इंद्र भगवान बैठे हुएंगे शोल्बं इस तरह से प्रतित हो रहा था कि जैसे ंद्र देव की सभा में इंद्र देव of अब एक समय की बात है राजा मुचकंद के नगर का एक श्रेश्र ब्रामन सोम शर्मा तिर्थे यात्रा को गया अब गूमता फिरता वो उसी इस्थान पे पोच गया अब सोम शर्मा ने जैसे ही शोभन को देखा तो तो अपने राजा के जमाई को पहचान गया और उनके निक था और विप्रदेव का सतकार बहुत धूम नाम से किया जाता था तो उनका सतकार करके अपने पास बिठा के राजा शोभन और अपने ससूर और अपनी पतनी चंदरभागा की कुशलता के समाचार पूछने लगा तो सोम शर्मा ब्रामन ने का कि है राजन हमारा राजा और आपकी पतनी चंदरभागा दोनों ही कुशल से हैं अब आप मुझे को ये समाचार बताओ क्योंकि मुझे ये सब देखके बहुत आश्यर हो रहा है कि ऐसा विचित्र और सुन्दर नगर ना तो मैंने पहले कभी देखा ना कभी सुना आपको ये किस तरह से मिल गया तो शो शर्मा पूछताएगा कि है माराज ये सब अधू केसे है और ये दू केसे होगा इस बात का भी रहस से मुझे बताओ तो شोपन केताएगा कि हे ब्रामन मैंने रमा एकादसी के व्रत को किया था और उसके प्रभाव से मुझे ये सब प्राप्थ हुआ परंतु व्रत मैंने बिना श्रद्धा और भक्ति भाव के किया था इसके कारण मुझे ये नगर इस्थिर रूप से प्राप्तनी हुआ और मैं इसलिए इसे अधू मानता हूँ यदि तुम इस व्रत्तान्त को चंद्रभागा से जाके कहोगे तो वह इसे धू बना देगी तो सोमशर्मा ब्रहमन है और आकर और वह चंद्रभागा के पास जाता और सारा वुटत्तान्त उसको सुनाता आगा तो यह सारी बाते सुनके राजपुतिरी चंद्रभागा जहोथि वह उन से कहती ती शोमशर्मा की से के केते हैंगे वो कि है राज्जी कर्णिया जो भी मैं आपको बता रहा हूं यह सम्मेने आखों देखा है यह सारा व्रत्तांत में ने देखा है और प्रत्यक्ष में देखा है इसमें कोई भी किंचित मात्र भी जूट नहीं है परन्तु वह नगर अधूव है तुम कोई भी ऐस उपाय करो जिससे की वो नगर धूबन जाए तो चंद्रभागा केती है विपेंद्र आप मुझे उस नगर के में लेके चलो मैं अपने पती को भी देखना चाहती हूं और मैं अपने एकादर्शी व्रत के प्रभाव से उस नगर को धूबना लूँगी तब सोम्शर्मा च जीवे देहे को धारण करके अपने पती शोबन के पास चले जाती है शोबन ने अपनी इस्त्री चंद्रभागा को आया देख के बहुत ही प्रसनता पुर्वक अपने सिहासन के वाम अंग पे उसके उल्टे हाथ की तरफ वो उसको बिठाता है और अपने उसके व्रत का करती आ रहे हो उनी व्रत के प्रभाव से में आपका यह नगर धूक हो जाएगा और समस्त कर्मों से युक्त होकर प्रले काल के अंतर तक रहेगा चंद्रभागा दिव्य देधारं कर अपने पती के साथ वहीं आनंद से रहने लगी हे धर्मराज यह मैंने तुमसे रमायका दशी व्रत कथा समाप्त इस एका दशी पर केले का सागार लिया जाता है आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे लाइक और शेयर कीजिए अभी तक यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृप्या मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बे लेषी करेष्